उत्राखन में पोस्टल बैलेट में गडबड़ी को लेकर घमासान मचा है गडबड़ी की आशंका वाले वाइरल वीडियो को लेकर निर्वाचन काराले भी पूरी तरह से गंभीर है मुख्यन निर्वाचन अधिकारे ने सैन्ने चेत्र की इस वीडियो को लेकर सभी रिटर्निंग अफसरों में जानकारी मांगी है इस मामले में उत्राखन कॉंग्रेस पूरी तरह से मुखर हो गई है कॉंग्रेस के प्रदे सत्यक्ष गनेश गोध्याल के नेतरित में पाठी के एक प्रतिनिदी मंडलने उत्राखन की मुख्यन निर्वाचन अधिकारे सोजन्या जावलकर से शिकायत कर कारेवाई की मांगी कॉंग्रेस की एक प्रतिनीदी मंदल ने सच्चिवाले में मुख्य निर्वाचन अधिकारे सोजन्या जावलकर से मुलाकात की प्रदेश अध्यक्ष गनेश कोध्याल के नेतरित में कॉंग्रेस नेताओं ने सेवराथ सानिकों के डाग मतपत्रों के फरजी वाड़े के समद में शिकायत की यह जो बैलेट से वोड देने की प्रक्रिया है इस प्रक्रिया को तत्काल बंद किया जाए और ट्रांस्परेंट तरीके से वोटर जो भी वोटर है जो पोस्टल वोटर का अधिकारी है वो पोस्टल वोटर फिजिकली कहीं पर भी एक यूनिट पर आकर या अपने बेस संग्यान लेगा क्योंकि ये जो वीडियो है ये आंखें खोलने वाला है क्या चल रहा है बस लोगतंत्र का मजाग बन रखके रह गया है और ऐसा हुना नीचे इसको ततकाल रोके जाने क्या हो शकता है मैं उमीद करता हूं कि चुनायोगिस पर निश्यत रुप में सकारात्म उत्राखन की मुख्य निर्वाचन अधिकारे सौजन्य जावलकर ने कहा कि कॉंग्रेस ने इस विशय में शिकायत की है और फर्जी मद्दान का एक वीडियो भी निर्वाचन आयोग को दिया है उन्होंने कहा कि सभी अधिकारें को इस मामले में निर्देश दिये गए कि बैसेना के अधिकारें से बात चीत कर अपनी रिपोर्ट पेश करें इसके साथी कॉंग्रेस ने 80 वर्ष से अधिक बुज़ुर्गो निशंत जनों के वोटिंग प्रोसीजर को लेकर भी निर्वाचन आयोग से जानकारे मांगी है जो पितोरगर्च आरओ से यह रिपोर्ट हुई थे कि वाईरल हुआता करके उसके बाद जो वाईरल हुआता है उसने मेसेच में कोई particular unit का उन्हेंगे नाम दिया तो वहां का जो पूछा, तो वहां से ये response आया, तो उनसे concern नहीं है करके, संबंधित नहीं है करके, वो report उनको आरो को आ गया था, जो उन्होंने हमें अभी तक दिया है, और Congress का जो delegation अभी आये थे, उन्होंने जो postal ballot 80 plus और persons with disabilities का उनका भी पुरा प्रक्रिया पूछा, और उसमें भी उन्हो किसीने vote नहीं दर्ज किया, उसके बाद वों ठूकर, जब जाते हैं, उनोंने अपना right to vote को exercise नहीं किया, तो उसमें क्या प्रक्रिया होता है? तो उसमें ये प्रक्रिया होता है कि पूरा जो वोटिंग का जो शेडूल है, हर AT PLUS और PWT का जो voting का schedule है वो हम candidate से share करते हैं उसके बाद say suppose वो अपना कोई agent को उन साथ में बेजना चाहे तो वहाँ पे वो बेज सकते हैं उसके बाद कोई vote वहाँ पे करने से वो नहीं पाए जाते हैं दुबारा हम जाने के बाद भी वो नहीं पाए जाते हैं आर्मी का जो voting है उनका पूरा प्रक्रिया वो जानना चाहा और उसके बाद उन्होंने कहा कि उसके कोई सुजाव भी वो दे देंगे कि उसको और पारदर्शी बनाने के लिए ट्रांसपरेंसी लाने के लिए क्या क्या उसमें एलिमेंट जोड़ना चाहेंगे वो भी वो खल तक दे देंगे